ठीक है, नमस्कार साथियों, आज हम पढ़ेंगे प्रमुख दालें पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे हम? प्रमुख दालें पढ़ेंगे, प्रमुख पल्सेस हम पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? पल्सेस हम पढ़ेंगे। पल्सेस के अंदर हम पढ़ रहे हैं, पल्सेस के अंदर यदि हम पढ़ें, बात करें तो पल्सेस के अंदर हम पढ़ रहे हैं, सबसे पहले हम पढ़ेंगे अरहर। किसके बारे में पढ़ेंगे? अरहर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, किसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं? अरहर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो अरहर की सबसे पहले आता है बोटनिकल नेम आता है, यानी कि जो वानस्पतिक नेम आता है वो आता है बोटनिकल नेम आता है। अरहर का जो बोटनिकल नेम होता है वो आपका क्या होता है? केजन्स। क्या होता है? केजन्स केजान होता है। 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 ठीक है, केजन्स केजान होता है। दूसरी बात करें, दूसरी बात आती है इसकी उत्पत्ति से संबंधित कि उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो इसकी उत्पत्ति के संदर्भ में दो चीज़ें आती है, एक आपका भारत आता है और दूसरी यदि हम बात करें तो इसकी उत्पत्ति के संबंध में आपका अफ्रीका आता है। अफ्रीका और भारत आता है। भारत और क्या आता है? अफ्रीका आता है। ठीक है, दूसरी बात यदि हम करें तो भारत की खेती, अरहर की जो खेती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर की जाती है? तो अरहर की जो खेती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे की जाती है? आपके भारत के अंदर अरहर की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। अरहर की खेती सबसे ज़्यादा भारत के अंदर की जाती है। कहाँ पे की जाती है? भारत के अंदर की जाती है। ठीक है, उसके बाद में यदि हम बात करें तो इसके लिए मृदा की यदि बात करें तो उत्तरी भारत जो है आपका, उत्तरी भारत के अंदर इसकी जो कृषि की जाती है वो बलुई दोमट मृदा के अंदर भी इसकी की कृषि जाती है। बलुई दोमट मृदा के अंदर भी इसकी की जाती है। और आपका जो महाराष्ट्र है वहाँ के अंदर जो कपासी मृदा है, वहाँ महाराष्ट्र में आपको पता है कपासी मृदा को काली मृदा के नाम से भी जाना जाता है और काली के अलावा इसको रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है। तो वहाँ पे जो है वो इसकी कृषि की जाती है। किसकी की जाती है? अरहर की खेती की जाती है। अरहर की खेती वहाँ पे की जाती है। उसके बाद में यदि हम बात करें क्या क्या होना ज़रूरी होता है कि जो आपकी मृदा होती है अरहर के लिए जो उपयुक्त मृदा होती है, इस मृदा के अंदर यदि हम बात करें तो कुछ एक चीज़ें होना ज़रूरी होती है। पहली चीज़ होती है, पहली चीज़ होती है चूने की मात्रा। पहली चीज़ क्या होती है? चूने की मात्रा होती है। दूसरी यदि हम बात करें तो आपका क्या होता है? अच्छी जल धारण क्षमता होती है। ठीक है, क्या होती है? अच्छी जल धारण क्षमता होती है। अच्छी जल धारण क्या होती है? इसमें क्षमता होती है। अच्छी जल धारण क्या होती है? क्षमता होती है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो इसके अंदर जो होता है वो अच्छा क्या होता है?
जल निकास की उचित व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। मतलब ये भूमि लवणीय नहीं होनी चाहिए, पहली बात तो ये। दूसरी चीज जलधारण की क्षमता होनी चाहिए। और तीसरी बात करें तो जल निकास जो है इस मिट्टी के अंदर अच्छा होना ज़रूरी होता है, ठीक है। दाल वाली फसलें जो होती है वो जिंक की, जो जिंक की कमी के प्रति क्या होती है, संवेदनशील होती है। मतलब जिंक की कमी से इनके अंदर बहुत सारे रोग हो जाते हैं। तो इसके लिए अरहर की फसल के अंदर आपको 20 से 25 किलो जो है वो आपका कौन सा zinc sulphate Z N S O four की क्या करनी चाहिए, बुआई के समय इसको हमें यूज़ करना चाहिए। बुआई के समय हमें इसको यूज़ करना चाहिए। यदि हम बात करें अरहर की, तो अरहर के अंदर क्या होता है, अरहर के अंदर क्या होता है कि 70% क्या पाई जाती है, अरहर के अंदर क्या पाई जाती है, 70% दाल पाई जाती है। अरहर के अंदर 70% की मात्रा के अंदर क्या होती है, दाल होती है। क्या होती है, दाल होती है, ठीक है, दाल होती है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो उसके बाद में आपका बात आता है, किसकी बात करते हैं, चने की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, अपने चने की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, चने की बात करते हैं। तो चना की बात करते हैं। चने जो होता है, इस चने का वानस्पतिक नाम होता है साइसर एराइटिनम। क्या होता है, साइसर एराइटिनम होता है, ठीक है। साइसर क्या बोला जाता है, इसको एराइटिनम के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से, साइसर एराइटिनम के नाम से इसको जाना जाता है। किसका, चने का जो बोटेनिकल नेम होता है वो साइसर एराइटिनम होता है। दूसरी बात करें उसकी उत्पत्ति के संबंध में, तो उस इसकी जो उत्पत्ति मानी गई है वो आपका क्या मानी गई है, पश्चिमी एशिया। क्या मानी गई है, इसकी उत्पत्ति मानी गई है। पश्चिमी एशिया जो है, इस पश्चिमी एशिया मानी गई है इसकी उत्पत्ति, ठीक है। पश्चिमी एशिया उत्पत्ति मानी गई है। उपनाम की यदि मैं बात करूं, किसकी बात करूं, उपनाम की, चने को क्या बोला जाता है, उपनाम की, तो चने को आपकी क्या बोला जाता है, चने को आपके हम बोल सकते हैं, चने को हम चिकपी भी बोल सकते हैं। चने को हम क्या बोल सकते हैं, चिकपी भी बोल सकते हैं। और चने को यदि हम बात करें तो बंगाल ग्राम के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है, बंगाल ग्राम के नाम से भी इस चने को जाना जाता है। भारत में जो सबसे ज़्यादा क्या होता है, भारत में विश्व का 80% चना उत्पादित किया जाता है। भारत का, भारत के अंदर विश्व का 80% चने का उत्पादन किया जाता है। मतलब भारत चने के उत्पादन में विश्व में कौन से स्थान पे हो गया, प्रथम स्थान पे हो गया है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो जो चना होता है, इस चने के अंदर यदि हम बात करें तो चना जो होता है, इस चने के अंदर कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। अंकुरित चने के अंदर कौन से विटामिन की मात्रा पाई जाती है, अंकुरित चने में विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो चने की जो पत्तियाँ होती है, चने की क्या होती है, जो पत्तियाँ होती है, जो लीव्स होती है, उन पत्तियों में जो खटास होता है, खट्टापन होता है, वो खट्टापन किसके कारण होता है? वो खट्टापन आपका दो चीज़ों के कारण होता है। एक आपका मौलिक अम्ल होता है, एक आपका मौलिक अम्ल होता है, मौलिक एसिड होता है। दूसरी यदि हम बात करें तो कौन सा होता है? ऑक्जेलिक एसिड होता है। कौन सा होता है? ऑक्जेलिक एसिड होता है। इन दो चीज़ों के कारण क्या होता है कि चने की पत्तियों में मौलिक एसिड और ऑक्जेलिक एसिड होता है, जिसके कारण चने की पत्तियों में क्या होती है? खटास होती है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो एक क्रिया आती है जिसको बोला जाता है टॉपिंग, जिसको क्या बोला जाता है? टॉपिंग के नाम से जाना जाता है, जो किसकी फसल में की जाती है? चने की फसल में की जाती है। ये चने की फसल में की जाती है। ये मैं बताता हूँ आपको होता क्या है। ये जो आपका चने का पौधा होता है, इस चने के पौधे के अंदर क्या हो जाता है कि जब इसकी हाइट हो जाती है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, बीस, मतलब जो जब चने की हाइट कितनी हो जाती है, जब चने की हाइट हो जाती है ट्वेंटी सेंटीमीटर की, तो क्या हो जाता है कि इसके अंदर जो ये शाखाएँ होती है, इन शाखाओं को क्या कर दिया जाता है, तोड़ दिया जाता है, जिसके अंदर क्या होती है, इसके अंदर फल और फूल बनने की जो कंडीशन होती है वो क्या होती है, अच्छी प्रकार से होती है। तो ये जो प्रक्रिया होती है चने के अंदर क्या कहलाती है, टॉपिंग कहलाती है। अब चने की यदि हम वैरायटी की बात करें तो चने की दो प्रकार की वैरायटियाँ होती है। एक होता है आपका भूरा चना बोलते हैं, जिसको देसी चना के नाम से भी जाना जाता है, जिसका जो वैज्ञानिक नाम होता है वो साइसर क्या होता है, साइसर एराइटिनम के नाम से उसको जाना जाता है, साइसर एराइटिनम के नाम से उसको जाना जाता है। दूसरी यदि हम बात करें तो आपका एक चना आता है साइसर काबुलियम, साइसर काबुलियम आता है। और इस साइसर काबुलियम की यदि हम बात करें तो इसको हम क्या बोलते हैं, साइसर काबुलियम को यदि हम बात करें तो इसको विदेशी, विदेशी चना, मतलब विदेशी चना, सॉरी विदेशी चना नहीं, इसको यदि हम बात करें तो इसको आप क्या बोल सकते हो, इसको आप बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, इसको आप बोल सकते हो काबुली चना या सफ़ेद चना के नाम से भी जाना जाता है। काबुली चना या हम बोल सकते हैं इसको सफ़ेद चना के नाम से भी जाना, ठीक है। काबुली साइसर काबुलियम को क्या बोलते हैं, काबुली चना या सफ़ेद चना के नाम से जाना जाता है। अब यदि हम बात करें तो इसका प्रमुख कीट जो होता है वो आपका कटवर्म कीट होता है। क्या होता है, कटवर्म कीट होता है। और इस कीट की जो सुंडी होती है वो क्या होती है, नुकसानदायक होती है। क्या होती है, नुकसानदायक होती है। इस कीट की सुंडी नुकसानदायक होती है। इसके लिए क्या किया जाता है कि इसकी बुआई मतलब पाँच प्रतिशत एल्ड्रीन जो होती है उस दवा का इस पर छिड़काव किया जाता है। इसके अंदर एक रोग लगता है, उकटा रोग। कौन सा लगता है? उकटा रोग लगता है।
उकटा रोग।
और उकटा रोग लगने का कारण होता है फ्यूजेरियम ऑर्थोसेरस। कौन सा कवक उत्तरदायी होता है? फ्यूजेरियम ऑर्थोस्पोरस होता है। फ्यूजेरियम क्या होता है? ऑर्थोसेरस नामक एक कवक जो होता है वो इसके लिए क्या होता है? उत्तरदायी होता है। तो आज हमने कितनी फसलें पढ़ी है मैं आपको बता देता हूँ कि आज हमने प्रमुख प्रमुख रूप से दो फसलें पढ़ी है। कौन कौन सी फसलें पढ़ी है? एक हमने पढ़ा है अरहर। अरहर का बोटनिकल नेम हमने पढ़ा केजन्स केजान होता है, जिसकी उत्पत्ति दो मानी गई है, भारत और अफ्रीका के अंदर। अरहर की खेती भारत में सबसे ज़्यादा की जाती है। मृदा की बात करें, बलुई दोमट मृदा आती है। महाराष्ट्र के अंदर कपासी मृदा के अंदर इसकी खेती की जाती है और कपासी मृदा को काली या रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है। यदि हम बात करें अरहर अरहर की जो है वो अरहर के यदि हम बात करें तो अरहर की खेती के लिए एक तो चूने की मात्रा भूमि के अंदर उपयुक्त होनी चाहिए, दूसरी अच्छी जल धारण क्षमता उसकी होनी चाहिए और तीसरा जल निकास की भी समस्या उसके अंदर होनी चाहिए। जो दालें होती है, दालों के अंदर क्या होता है कि जो जिंक की कमी से मतलब रोग हो जल्दी हो जाता है, इसके लिए इसके अंदर 20 से 25 किलोग्राम बुआई के समय जिंक सल्फेट का क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। उसके बाद में हमने पढ़ा चने की फसल। चने का वैज्ञानिक नाम होता है साइसर एराइटिनम, जो उत्पत्ति स्थल मानी गई है पश्चिमी एशिया। उपनाम की यदि हम बात करें चिकपी और बंगाल ग्राम के नाम से जाना जाता है। भारत में 80 प्रतिशत चना उत्पादित होता है, जो विश्व में प्रथम स्थान पर आता है। चने की अंकुरित चने के अंदर विटामिन सी पाया जाता है। चने की पत्तियों में खट्टापन मौलिक एसिड और ऑक्जेलिक एसिड के कारण होता है। टॉपिंग चने के अंदर एक प्रक्रिया होती है, जब चने का पौधा 20 सेंटीमीटर का हो जाता है तो उसकी जो शाखाएँ होती है उन शाखाओं को काट दिया जाता है, जिसके अंदर उसके अंदर फल और फूल बनने की जो क्रिया होती है वो अच्छी होती है। ठीक है, उसके बाद में हमने पढ़ा चने की दो वैरायटी होती है, एक चना देसी चना होता है जिसको भूरा चना भी बोलते हैं और एक आपका काबुली चना होता है जिसको विदेशी आपका सफ़ेद चना भी बोला जा सकता है। भूरे या देसी चने का वैज्ञानिक नाम साइसर एराइटिनम होता है और साइसर काबुलियम किसका नाम होता है? काबुली या सफ़ेद चने का होता है। चने का प्रमुख जो है वो कटवर्म कीट होता है जो नुकसानदायक होता है, जिसके लिए पाँच प्रतिशत एल्ड्रीन का छिड़काव करना चाहिए और एक एकटा रोग होता है जो फ्यूजेरियम ऑर्थोस्पोरस कवक के द्वारा इसके अंदर लगता है। तो धन्यवाद।